मरियाधा पुरुशोत्तम श्री राम की जन्म भूमी भगवान बुद्ध की कर्म भूमी एवं महायोगी गुरु गोरक्षनाथ के आशिरवाद से अभिसिंचित उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल क्षेत्र भारत की संस्कृतिक विरासत में अपना अलग ही स्थान रखता है पूर्वांचल का ये क्षेत्र हिमालय परवच श्रिंखला की तराई में स्थित है और यहां से प्रवाहित होने वाली समस्त नदियों का उद्गम हिमालय ही है घागरा नदी के बाई और कोई नहर प्रणाली निर्मित ना होने के कारण ये क्षेत्र वर्षों से सिंचाई सुविधाओं से वंचित रहा सिंचाई की इस समस्या को दूर करने के लिए बाई घागरा नहर परियोजना की परिकल्पना की गई पहले की सरकारों द्वारा की गई उपेक्षा एवं इच्छा शक्ति के अभाव में ये परियोचना 40 सालों से अधोरी पड़ी थी वर्ष 2014 में माननिया प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में क्रिशी सिंचाई सोविधाओं के विकास हेतु देश में अभूत पूर्वकारियों की शुरुवात की गई वर्ष 2015 में मोर क्रॉप पर ड्रॉप वहर खेत को पानी के उद्देश्य से प्रधानमंत्री क्रिशी सिंचाई योजना का शुभारम बहुआ जो किसानों के लिए वर्दान साबित हुई वर्ष 2017 से पहले उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों जैसे पूर्वान चल बुंदेल खंड के कई भागों में सिंचाई के अभाव में खेती नहीं हो पाती थी किसान बदहाल और भाग्य भरोसे थी जो लोग आजकल किसानों के लिए गड़ियाली आंसु बहाते हैं उनसे आपको पूछना चाहिए कि आखिर क्यों उन्हें अपने शासनकाल में देश भर में फैली इस तरह की अधूरी सीचाई परियोजनाएं उनको नजर क्यों नहीं आई वर्ष 2017 के बाद डबल इंजन की सरकार ने किसान हितों को सर्वपरी रखते हुए वर्षों से अधुरी पड़ी विभिन सिंचाई परियोजनाओं पर तेजी से काम शुरू किया उसी का परिणाम है कि 40 सालों से अधुरी पड़ी सरियो नहर राष्ट्रिय परियोजना को मात्र चार वर्षों में पूर्ण किया पूर्व प्रधान मंत्री श्रध्य अटल बिहारी वाचपेजी के नदियों को आपस में जोड़ कर जलके इश्टितम उप्योग किये जाने के सपने को ये परियोजना साकार करेगी जिसके अंतरगत पांच नदियों को आपस में जोड़ कर सिंचाई हेतु नहर प्रणालियों का निर्माण किया गया है 9800 करोड रुपए के लागत से निर्मित इस परियोजना के अंतरगत 6600 किलोमेटर लंबी 900 नहरों का निर्माण किया गया है जिससे 6600 किलोमिटर के बड़े क्षेत्र फल में छोटे एवं सीमान्त किसानों को विशेश लाभ मिलेगा और खेती की लागत में कमी और उपज में वृध्धी होगी इसके अलावा बोनस क्रॉप की खेती संभा होने से किसानों को अतरिक्त लाभ होगा साथ ही इसक शेत्र में बाढ़ के प्रकोप से भी राहत मिलेगी आज माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी द्वारा प्रधान मंत्री क्रिशी सिंचाई योजना के अंतरगत देश में चल रही 99 परियोजनाओं में से सबसे बड़ी परियोजना सर्यू नहर राष्ट्रिय परियोजना का लोकारपण की आजा रहा है। सर्यू नहर राष्ट्रिय परियोजना माननी अप्रधान मंत्री जी के किसानों की आयद दोगनी करने के संकल्प को पूरा करने एवं किसानों के जीवन में खोशहाली लाने में महत्वा पूरण भूमिका निभाएगी।